गुरु ने महर की हैं हम सब पर ज्यान दे नौ जितनी संगत अभी बैठी है मैं गुर्णानक का धन्यवाद करते हुए नहीं ठक रहा क्योंकि इतनी संगत रोज अमृत वेले भी होती है भार सिवले धन गुर्णानक सुभा तीन वजे नींद खराब करके कोई अपने आप नहीं आ सकता जब तक गुर्णानक न बुलाए नहीं आ सकता आप सब लोग आते हो ये बहुत बड़ी दाद दी है गुर्णानक ने आपको क्योंकि मैं तो सिर्फ आपको बेंती कर सकता हूँ आओ सुभा उठाने घर में नहीं आ सकता प्यार से वो लिए धन गुर्णानक शाम को भीड़ी कठी करना बड़ा असान होता है अमरित वेले केवल वो आ सकते हैं मापुर्शो के बचन जिसे गुर्णानक बहां पकड़ के उठाए क्योंकि कल जुक सबसे ज़्यादा जोर उस वक्त डालता है हॉस्पिटल में जो मरीज भी तडप रहे होते हैं सारी रात तीन वजे वो भी सो जाते हैं प्यार से वो ले धन गुर्णानक अब इतनी बड़ी दात गुरु ने बख्ष दी रात को जाकते हैं पर कहीं इसका अंकार हो गया दस लोगों के बीच में बैटे हूँ भई मैं तो सुबा अमिर तविले जाता हूँ प्यार से वो ले धन गुर्णानक बाब अनंद सिंग्जी महाराज के बचन एक बार कह दो सिर्फ लोगों के बीच में बैट कर उशारी मार दो के मैं सुबा उटकर जाता हूँ तीन बजे अगले दिन ही नहीं उट पाएगा भार से वो ले धन गुर्णानक बुले शाह इस बाड़े में बहुत प्यारी बात कहते हैं बहुत ही प्यारी यह बुले शाह के लफज है मेरी नहीं थोड़े सक्त भी है किसे को बुरा लगे तो उसकी माफी पहले ही मांग लेता हूँ पर सुनिए क्या कमाल की बात कही है बुले शाह जिले राती जाके शाह सदावे के रात वो जाकता है अम्रित वे ले और अपने आपको कुछ समस्ता है भार सिवली अधन गुर्णानक राती जाके शाह सदावे पर रात नुजागन कुटे तैथी उत्ते बुले शाह जी कहते है रात को जाकता है और अपने आपको कुछ समझता है तो रात को तो कुटे भी जाकते है भार सिवली अधन गुर्णानक और वो भी तेरे से पहले से जागते हैं तू तो सोकर उठता है ना वो जागते ही रहते हैं पहर से वो लिए द्यन गुर्नानक आगे क्या कहते हैं बुले शाजी राती पॉंकन बस ना कर दे फिर जा रड़या विच सुपते तैथी उत्ते तू तो थोड़ी देर सिमरन करके सो जाता है पर कुट्टे सारी रात भौंगते रहते हैं फिर तेरे से उपर तू गरम गरम नरम नरम बिष्टर में जाकर सोता है वो पत्थरों पर जाकर सोते हैं तेरे से उपर बुले शाजी समझा रहे हैं इस बात को गलत डंक से मत लेना यहां पर रात को जागने से मना नहीं किया गया है जाक कर अंकार करने से मना किया गया है तो हर सिवो लिए धन गुर्नानक यहां से सर्वन किजिए पावे मारो सो सो जुत्ते तैंगी उत्ते कहने लगे बुले शाज के यार दबुआ मूल न छड़ दे पावे मारो सो सो जुत्ते कुत्ते का मालिक उसे सो जुत्ते मार दे मालिक का दर नहीं छोड़ता हमें गुर्द्वारे में कोई दो लफज बोल देना कहते हैं कल से गुर्द्वारे नहीं आएंगे हर से वो लिए दन गुरु नानक जमकर मालिक ने कुछ नहीं कह नहीं कहा ने कह देते हैं कल से इस दरुआर में नहीं आयेंगे वहां जाएँगे बार से व लिए धन गुरु नानक दूंगोजelt Tracy कहते कुछ ते तरसे अच्छे कम से कम अपने मालिक का दर्विन तो नहीं छोड़ते हैं आगे सर्विन कीजिए आगे की पंक्तिया कमाल की है बुल्ले आउटे यार मनाले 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 नई तामाजी ले गएं तुटे महापुर्श इस पंक्ति का अर्थ समझाया करते थे उठो अमिर्ट वेले इस पंक्ति का अर्थ ये है बुल्लिया उठी यार मनाले अगर तू अमिर्ट वेले उठाए देखिए अमृत वेले वो लोग भी उठते हैं जो ट्रेन पकड़ कर काम पर जाते हैं अमृत वेले कचरा उठाने वाले भी उठते हैं अमृत वेले गलत काम करने वाले भी चोर भी उठते होंगे बुलेशा कहते हैं अगर तु अमृत वेले उठा है तो तुने यार को मनाने के सिवाए कोई भी काम किया कहने कबाव सिमरन के सिवाए सेवा के सिवाए कोई भी काम किया कोई भी तो बाजी ले गए कुत्ते अगर उठा है तो उस समय को संभाल मुझे मापुर्शों ने एक बाद टोका था मैं नांदेड में था अमर्त वेले का समय था कोई किसी मित्तर ने मेरे से कोई बात की मैं हस पड़ा मापुर्ष आए वहाँ पर मुझे बहुत ताड़ना की तकरीबन 15 साल पहले की बात बता रहे दास ताड़ना की कि अमर्त वेले का समय है एक एक सेकिंड कीमती है सिमरन में बतीत होना चाहिए और तुम हस रहे हो पहर से बोलिए धन गुर्णानक ये कीमती समय है कि हीरे देकर भी एक सेकिंड नहीं खरीदा जा सकता पहर से बोलिए धन गुर्णानक निमर्ता गुर्णानक के घर की पड़ाई ये प्रकरन बहुत बड़ा है प्रशाम का समय है संगत को घरों में भी जाना है इसलिए एक दो पांट सौर लेके पांस मिट में समापती और दो पंक्तिया पड़े बाबा नानिक दुखी आदे नात वे दे शर पे मेरे तेरा हात वे बाबा नानिक दुखी आदे नात वे दे शर पे मेरे तेरा हात वे मेरी सिकोई ने एक कमाई मैंनो दर तेरे ले आई मेरे अपने विछट वे साथ वे दे दे सर पे मेरे तेरा हात वे बाबा नानिक दुखी आदे नात वे दे दे सर मेरे तेरा हात वे धन गुरु नानक दन गुरु नानक देव जी जोर से